नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Singh mathematics पे। मैं विशाल सिंह आप सभी को आपके परिवार सिंह मैथमेटिक्स पे तहे दिल से स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे साथियों, रेलवे में पूछे गए एनालॉजीज के क्वेश्चन हम लोग डिस्कस कर रहे हैं इस वीडियो में। इसके पहले एक वीडियो में मैंने बहुत सारे सवाल आप लोग को analogy के करवा चुका हूं और इस वीडियो में analogy के कुछ प्रश्न और देखने वाले हैं। अगर आपने ये दोनों वीडियो देख लिए तो रेलवे द्वारा पूछे गए analogy के सारे सवाल आपको ये दोनों वीडियो में मिल जाएंगे। तो चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं आज का प्यारा सा ये सेशन। तो आपके सामने सवाल दिख रहा होगा, मैंने कल पिछले वीडियो में भी आप लोगों को बताया था कि analogy टॉपिक अगर लॉजिक पकड़ आ गया तो सवाल बड़े सिंपल होते हैं, अन्यथा टाइम टेकन होते हैं, टाइम कंज्यूमिंग होते हैं। अब इस वीडियो को अगर आप सब देख रहे हैं तो सबसे पहले वीडियो को पॉज करिए, इस क्वेश्चन को खुद से सोचिए, खुद से बनाने का प्रयास करिए और अगर आप बना लिए फिर आंसर मैच करिए, अगर आप बना नहीं पाए फिर भी आप देखिए कि हम किस अप्रोच से इसको सॉल्व करते हैं। अब यहाँ पर 27 और 65 दिया हुआ है, यहाँ पर 64 है और यहाँ पर क्वेश्चन मार्क हमें बताना है कि क्या होगा। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है, हमें बताना है इन चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन है। देख ले सकते हैं rrb एएलपी टेक्निकल पोस्ट के लिए पूछा हुआ सवाल है। अब देखिए डियर, यहाँ पर 27 को लिख सकते हैं 3 का क्यूब और ये 65 कैसे बना होगा, ये 3 का क्यूब है तो 3 में एक आगे बढ़ा देते हैं, 3 में एक आगे बढ़ा देते हैं, 4 बन जाएगा। तो 4 का क्यूब में एक हमें एडिशन करने के बाद, एक जोड़ देने के बाद 64 बनेगा, 64 में एक जोड़िए 65। अब बताइए ये 64 क्या है, 64 है 4 का क्यूब। अब मुझे 4 में एक बढ़ाना पड़ेगा तो ये 5, तो 5 का क्यूब करके एक जोड़ दीजिए तो 5 का क्यूब होता है 125 और 125 में एक जोड़ देंगे तो यहाँ क्वेश्चन मार्क की जगह पर 126 आ जाएगा। तो इसका आंसर टिक करके आइएगा option number D, option number D इस सवाल का एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर सभी लोग आ जाइएगा। अगला जो प्रश्न है उसे समझते हैं। देखिए क्या कह रहा है, ये 3 है और 3 29 6 और क्वेश्चन मार्क। अब आप ये समझिए कि 3 से 29 कैसे बना होगा। आप बोलेंगे सर इसमें 10 का मल्टीप्लाई करके एक घटा दो, तो 3 में 10 का मल्टीप्लाई 30 में से एक जाएगा 29, तो यहाँ पर भी 10 का मल्टीप्लाई करके एक घटा देते हैं तो 60 में से एक जाएगा 59। अब देखिए 59 ऑप्शन में नहीं है। मैंने क्या सिखाया, analogy के क्वेश्चंस को करने के लिए जो लॉजिक यहाँ लगेगा सेम लॉजिक यहाँ अप्लाई करना है और साथ ही साथ ऑप्शन में भी देखना है कि ऑप्शन में वो चीज आ रहा है कि नहीं आ रहा। अब मैं क्या करने वाला हूं, इस 3 का क्यूब ले लूंगा।
और तीन का क्यूब सत्ताईस होता है, सत्ताईस में दो जोड़ दीजिए तो ये बन जाएगा ट्वेंटी नाइन। अब यहाँ पर सेम लॉजिक लगा दीजिए, सिक्स का क्यूब कर दीजिए और सिक्स का क्यूब में दो जोड़ दीजिए, तो सिक्स का क्यूब में दो जोड़ेंगे तो सिक्स का क्यूब होता है दो सौ सोलह, दो सौ सोलह में अगर हम दो जोड़ दें तो ये बन जाएगा दो सौ अट्ठारह। तो डियर आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई, अगले सवाल पे आ जाइए सभी लोग, अगला सवाल देखिए, समझने का प्रयास करिए। अब यहाँ पर देखते हैं क्या है, ये टू दिया है, थ्री दिया है, टू दिया है, थ्री दिया है, क्वेश्चन मार्क यहाँ देखिए ट्वेंटी थ्री और यहाँ बताना है क्वेश्चन मार्क क्या होगा। अब ये दो तो दो के बाद दिया है थ्री। अब ऐसे सोच सकते हैं कि इसका डबल करके एक घटा दीजिए, दो दूनी चार में से एक घटा देते हैं तो ट्वेंटी थ्री का डबल हो जाएगा फोर्टी सिक्स, एक घटाएंगे फोर्टी फाइव, देखिए ऑप्शन में ही नहीं है। तो अब हमें दूसरा अप्रोच लगाना होगा। दूसरा अप्रोच कैसे लगाते हैं देखते हैं। दो एक प्राइम नंबर है, दो एक अभाज्य संख्या है और दो के जस्ट अगला प्राइम नंबर कौन होता है, दो एक अभाज्य संख्या है, दो के जस्ट आगे प्राइम नंबर कौन है, तीन। अब ये देखिए तेईस एक प्राइम नंबर है, तेईस एक अभाज्य संख्या है, तो इसके जस्ट अगला प्राइम नंबर क्या होता है, तो ट्वेंटी थ्री के जस्ट आगे प्राइम नंबर होता है ट्वेंटी नाइन। तो ऑप्शन टिक करके आइएगा ऑप्शन नंबर डी ट्वेंटी नाइन इस सवाल का क्या हो जाएगा भैया, आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़िए, अगला सवाल समझते हैं। ये देखिए सत्ताईस दिया हुआ है और ये साठ, सत्ताईस दिया हुआ है, ये सोलह दिया हुआ है, यहाँ एक सौ पच्चीस दिया है, क्वेश्चन मार्क बताना है कि क्या इसका आंसर होगा। देखिए सत्ताईस को लिख सकते हैं डियर तीन का क्यूब, अब तीन में एक आगे बढ़ा दीजिए तो चार, तो चार का स्क्वायर। ये देखिए 125 किसका क्यूब होता है, पांच का, पांच में एक आगे बढ़ा दीजिए छह, तो यहाँ पर क्यूब है, ये स्क्वायर है, ये क्यूब है तो ये स्क्वायर है, तो सिक्स का स्क्वायर कितना हो जाएगा छत्तीस। तो आंसर लगा दीजिएगा option number C. Option number C क्या हो जाएगा भैया, इसका आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं सभी भाई को मजा आ रहा होगा, चीजें बन रही होंगी, आप करने में सक्षम भी होंगे। यहाँ देखिए ये क्वेश्चन सेम रिपीट हो गया है, ये क्वेश्चन सेम रिपीट हो गया है, अभी जो क्वेश्चन किए वो सेम रिपीट हो गया है। आगे बढ़िए, इस क्वेश्चन को सभी लोग समझिए। ये सात दिया हुआ है, ये तीन सौ पचास दिया हुआ है, ये आठ दिया है, ये क्वेश्चन मार्क बताना है। अब यहां से सात बन गया साढ़े तीन सौ, सात अगर साढ़े तीन सौ बन गया तो पचास का मल्टीप्लाई किया गया होगा, इसमें भी पचास का मल्टीप्लाई करिए, आठ में पचास का मल्टीप्लाई करेंगे चार सौ आ जाएगा। अब ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन में कहीं पर भी चार सौ नहीं है, इसका मतलब है ये अप्रोच जो मैं लगा रहा हूँ ये सही नहीं है। अप्रोच सही है पर ऑप्शन में नहीं है तो ये अप्रोच गलत हो गया। अब हमें कुछ और सोचना होगा, तो देखो क्या सोच सकते हैं।
ये सात दिख रहा है तो सात का पहले कर दो क्यूब, तो सात का क्यूब कितना होता है? थ्री फोर्टी थ्री, तीन सौ तैतालीस, और इसमें सात जोड़ दो तो देखो ये तीन सौ पचास आ गया। अब इस आठ का क्यूब कर लो, आठ का क्यूब और आठ जोड़ दो तो आठ का क्यूब होता है पाँच सौ बारह, पाँच सौ बारह में आठ जोड़ दो पाँच सौ बीस। देखो ऑप्शन कहीं दिख रहा है पाँच सौ बीस, यस ऑप्शन नंबर फर्स्ट लगा के आगे बढ़ जाओ। चलो आगे बढ़ते हैं भैया, आगे बढ़ते चलते हैं। ये देखो क्या कह रहा है क्वेश्चन, नौ है, यहाँ पर नौ दिया हुआ है, ट्वेंटी दिया हुआ है और यहाँ पर ट्वेंटी वन और क्वेश्चन मार्क। हमें बताना है कि यहाँ पर क्या उत्तर। देखिए यहाँ पर नौ का डबल कर दो तो नौ का डबल करेंगे तो नौ दूनी अट्ठारह, लेकिन बीस चाहिए, मतलब इसमें दो जोड़ दिया गया तो बीस आ गया। सेम चीज यहाँ लगा देते हैं, इक्कीस का डबल कर दो, इक्कीस का डबल करके दो जोड़ दो तो इक्कीस दूनी बयालीस में दो जोड़ेंगे चवालीस। कहने का मतलब हुआ कि इसका डबल करके दो जोड़ दो, इसका डबल करके दो जोड़ दो, तो भैया यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह चवालीस आ जाएगा, फोर्टी फोर आंसर आ जाएगा चवालीस। देखो ऑप्शन में दिख रहा है, अगर नहीं दिखता तो दूसरा तरीका लगा देते। समझ आ रहा है? इस तरह से हमें एनालॉजीज के क्वेश्चन को सॉल्व करना होता है। यहाँ पर सब लोग दिमाग लगाइए, ये थ्री फोर्टी थ्री है, ये सेवन है, और यहाँ पर देखते हैं, समझने का प्रयास करिए, ये सेवन टू नाइन है और यहाँ क्वेश्चन मार्क है, ये क्वेश्चन मार्क है। तो डियर यहाँ समझिए, ये सात का क्यूब है, ये सात का क्या लिखा हुआ है? क्यूब लिखा है। अब ये बताइए सेवन टू नाइन किसका क्यूब होता है? तो नाइन का। अगर ये सात का क्यूब लिखा हुआ है तो सात लिखा हुआ है, ये नाइन का क्यूब होता है तो यहाँ पर क्या आएगा? नाइन आएगा, तो नाइन लगा के आ जाइएगा। आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट इस सवाल का आंसर हो जाएगा। चलिए भैया आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल लेते चलिए, करते चलिए, फटाफट एकदम समझते चलना है भैया। अगर आप में से कोई भी भैया अभी तक भी अगर ये क्वेश्चंस बनाने में असमर्थ है तो अभी और भी क्वेश्चंस करवाने वाला हूं, पकड़ में आ जाएगा कि किस टाइप से analogy के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहाँ देखिए ये बारह है, ये छियालीस है, ये अट्ठारह है, ये क्वेश्चन मार्क है। तो ये देखिए बारह छियालीस कैसे बना, तो बारह में पहले चार का मल्टीप्लाई कर देंगे तो बारह चौके अड़तालीस, अब ये अड़तालीस बन चुका है, इसमें से दो माइनस कर दीजिए छियालीस बन गया। सेम यहाँ पर अट्ठारह में चार से गुणा कर दीजिए, अट्ठारह चौके बहत्तर, बहत्तर में से दो माइनस कर दीजिए सत्तर, तो सत्तर इस सवाल का आंसर हो जाएगा। देखिए ऑप्शन नंबर सी लगा के आगे बढ़ जाइएगा, ऑप्शन नंबर सी लगा के आगे बढ़ जाइएगा। अगला प्रश्न, अगला जो सवाल है उसको देखते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है तेरह, यहाँ पर थर्टी एट लिखा हुआ है, यहाँ पर सत्रह और ये हमारा क्वेश्चन मार्क, ये हमारा क्वेश्चन मार्क है, ये हमारा क्वेश्चन मार्क है और इसका उत्तर बताना है कि इसका आंसर हमारा क्या आएगा। डियर बहुत ध्यान से समझिएगा, तेरह में पहले आप तीन का मल्टीप्लाई करिए तो तेरह तिया उनचालीस, उनचालीस में एक माइनस कर लेते हैं। सेम चीज यहाँ पर सत्रह में तीन का मल्टीप्लाई करेंगे इक्यावन, इक्यावन में एक माइनस कर लीजिए पचास। फिफ्टी अगर ऑप्शन में दिख रहा है तो लगा के आगे बढ़ जाइएगा, ऑप्शन नंबर डी। बहुत बढ़िया, शानदार। आगे बढ़ते हैं डियर अगले प्रश्न की ओर। अगला सवाल देखिएगा क्या कह रहा है। कह रहा है कि ये सिक्स है और ये थर्टी सिक्स है, यहाँ पर आठ लिखा है, क्वेश्चन मार्क बताना है क्या होगा। अब आप एक चीज समझिए, ये छह है तो ये छत्तीस है, तो सिंपल समझ आ गया कि छह का स्क्वायर हो गया छत्तीस, तो यहाँ पर आठ का स्क्वायर लिख लीजिए चौसठ, तो आंसर क्या आना चाहिए सिक्सटी फोर। अब ध्यान में आया अरे यार चौसठ तो हमारा ऑप्शन में नहीं है, ये छह का स्क्वायर तो आठ का स्क्वायर चौसठ, पर चौसठ तो ऑप्शन में नहीं है, तो नहीं है तो हमें अप्रोच बदलना होगा, हमें अपनी तरीका को बदलना पड़ेगा। ध्यान से समझिए, ये सिक्स में सिक्स का मल्टीप्लाई हुआ तब ये छत्तीस बना, मतलब इस एट में अगर सिक्स का मल्टीप्लाई करें, देखिए यहाँ भी छः है यहाँ भी छः है, इसमें भी छः कॉमन, इसमें भी छः कॉमन, यहाँ छः दिया हुआ था तो छः में छः से, यहाँ आठ दिया था तो आठ में छः से, तो आठ छः अड़तालीस। तो ऑप्शन नंबर देखिए अगर अड़तालीस दिख रहा हो, यस दिख रहा है, तो ऑप्शन नंबर डी लगा के आगे बढ़ जाइएगा। अगले प्रश्न की ओर आते हैं, अगला सवाल समझने का प्रयास करिएगा। ये देखिए यहां पर सभी लोग ध्यान दीजिएगा, ये दिया है सेवन, ये दिया है सेवन सिक्सटी फोर, ये दिया है आठ और यहाँ क्वेश्चन मार्क। हमें बताना है कि क्या होगा। डियर समझिएगा, सात से अगर हमें चौसठ बनाना हो तो सात में नौ का गुणा करिए, सात नवा तिरसठ और एक, तो यहाँ पर गुणा करेंगे नौ से और एक जोड़ेंगे तो आठ नवा बहत्तर और एक तिहत्तर, तिहत्तर सेवेंटी थ्री ऑप्शन में नहीं है, मतलब ये अप्रोच हमारा हो गया फेल। तो क्या करें, तो भैया ऐसे सोचो कि ये सात के सात में एक जोड़ दो, सात में अगर एक जोड़ दो तो ये आठ बन गया और आठ का स्क्वायर कर लो चौसठ, दिखा। अब ये आठ दिया हुआ है तो भैया आठ में एक बढ़ा लो, तो आठ में एक बढ़ा लो तो ये नौ और नौ का स्क्वायर कर दो एटी वन, इसका मतलब है कि आंसर आ जाएगा एटी वन। यहाँ सात दिया था, एक आगे बढ़ा के स्क्वायर कर दो, आठ दिया है, एक आगे बढ़ा के नौ, नौ का स्क्वायर कर दो, एटी वन इस सवाल का आंसर हो जाए। अगला सवाल होमवर्क दूंगा, ये सवाल आप लोगों को होमवर्क पे रहेगा, इतने सारे सवाल मैंने करवा दिए, ये सवाल आप लोगों को होमवर्क रहेगा, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर सभी लोग दीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ देखिए सभी लोग, ये दिया है इक्कीस, ये दिया है छत्तीस, ये दिया है तेरह और ये दिया है क्वेश्चन मार्क। जल्दी से इसका उत्तर दीजिए, जल्दी से इसका उत्तर बताइए कि क्या इसका आंसर होगा।
इक्कीस छत्तीस तेरह क्वेश्चन मार्क। अब ये 21 है तो 21 को 36 के करीब ले जाने के लिए 42 बनाइए, 21 दूनी 42। अब 42 में से अगर 6 माइनस कर दें तो ये 36 आ जाएगा। तो 13 में भी 2 का गुणा कर दीजिए, 13 दूनी 26 और 6 माइनस कर दीजिए तो 26 में से 6 जाएगा 20। तो आंसर बनेगा भैया ऑप्शन नंबर डी 20 इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगला सवाल करके दिखाइए इसका आंसर क्या होगा। देखिए 4 लिखा हुआ है, ये 4 लिखा हुआ है, 64 लिखा है, ये 6 है और ये क्वेश्चन मार्क। बताना है कि इसका उत्तर क्या होगा। बहुत ध्यान से समझिएगा। ये 4 है, ये 64, इसका मतलब है कि ये 4 को क्यूब किया गया है, 4 का क्यूब किया गया तो ये 6 है, तो 6 का क्यूब किया जाएगा तो 216, तो 6 का क्यूब 216, ऑप्शन नंबर बी लगा के आगे बढ़ जाइएगा। ठीक है, तो इस तरह से हम लोगों ने एनालॉजीज के रेलवे में पूछे गए सारे सवाल सॉल्व कर लिए। अगर वीडियो पसंद आया हो तो अपने साथी मित्र दोस्तों भाइयों में जरूर शेयर करिएगा। इसी तरह की मजेदार यूजफुल कंटेंट के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने सिंह मैथमेटिक्स के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि प्रॉपर नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलते रहे और सारे सब्जेक्ट के useful material, YouTube useful content, relevant बातें, एग्जाम ओरिएंटेड बातें आपको यहां से सीखने को मिल सकते हैं। मिलते हैं किसी और खास वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, हंसते मुस्कुराते रहिए। लव यू टू ऑल। जय हिंद, जय भारत।